एक बार फिर से बिहार के नियोजी सिचको के दवारा पूराने बेतनमान की मांग उठाई जा रहा है कहा जा रहा है कि जिस परकार से पूराने सिचको को बेतनमान दिया जाता रहा है उसी परकार से अम नियोजी सिचको को भी बेतनमान दिया जाए लेकिन हाई कोट के जीत और सुप्रीम कोट के हार के बाद में परकिरिया ही कुछ बदल गई, सरकार की सोच ही कुछ बदल गई, दर्वना परदर्शन का दौर चलता रहा है, कुरोना काल के बली चहक गया और जो मांगे मिली, मांगे तो पूरी नहीं हुई, लेकिन कुछ बेतन की बढ़ोतरी हुई, वह अपरेल महीना से होने वाली है मैं अपना अवचारी कुप से अपना परिचे देद हूँ, मेरा नाम सुनिल बोवी है, और आप इस शमय देख रहे हैं मगत संबाद, तमाम लोगों को मैं अपने चैनल पर स्वागत करता हूँ चलिए एक बार फिर से बिहार के नियोजी सिचक संगठनों के दोबारा पुराने बेतनमांग की मांग उठाई गई है, कहा जा रहा है कि अब सिचको को भी पुराने बेतनमांग दिया जाए, जिसके लिए कहा गया है कि जो इसके सही है, जो लगता है सरकार को कि इनको मिलन चाहिए तो वैसे सिच्टों को यह मिलना चाहिए यह बाते जो है टीटी एस टीटी नियोजी सिचक संग के दुआरा एक वर्चुल बैठक के दोरान सरकार से मांग उठाई गई है कहा गया है कि ऐसे सिच्टों को जाज परक करने के बाद में परदस्ता को शाथ में टीटी उ पुत्री नियोजी सिचक संग गोपगूट के परदेश पदादिकारी मंदर की बैठक में रविवार कोटी बैठक ओनलाइन हुई बैठक के अधस्ता करते हुए संग के परदेश अध्यज मारकंडे पाठक ने कहा है कि इंडेक्स 3 नियुक्ती 33 से एप ग्रिजवेटी बिना टेटी परमोसन नहीं के मामले में संगठन दुआरा हाई कोट में याज का दायर की गई है बिर्मन तिथी से ग्रेट पे के मामले में भी और माननावाद दायर करने की तैयारी है परदेश सचीव साकीर इमाम, अमीद कुमार, नजीर हुसेन और संजीत पटे ने कहा है कि नोपर सिची सिचको के एरियर भुकतान और नीमित बेतनमान भुकतान को लेकर सरकार का रूख नेरा साजनक है परदेश परवकता स्वनी पांडे, परदेश मीडिया प्रवारी राहल विकास और परवन्द समीति सदस परमुद कुमार ने कहा है कि आईटी और एनसीटी के सभी मापड़न्डों के पूरा करने वाले सिचको को पुन बेतनमान देकर उनका सोचन किया जा रहा है सोचन के जब बहुत जल्द राजय कमीटी के बैठक कर परखंड किसे लेकर राज अस्तरपर सरंगहस तेज और दिसा में संगटन करवाई करेगा यानि कि फिर से एक बार से एस टेटी सिचक संगटन के दवारा आंजोल अंदोलन तेज करने की बाते की जा रहे है लेकिन मैं पिछी की बात बता दूँ कि बिहार के तमाम नियोजी सिचक संगटनों के दवारा अपने समान काम समान बेतनमान को लेकर पुरानी बेतनमान को लेकर जहां सडक से लेकर सदन से लेकर कोट तक आंदोलन किया गया मांगे उठाई गई पटना हाई कोट के दोवारा नियोजी सिजको को समान काम समान बेतन का आदेश दिया गया लेकिन ब्यार सरकार के दोवारा नहीं माना गया और सुप्रीम कोट में उस मामले को लेकर चला गया जिसमें लगातार कई तारिक पर तारिक तारिक पर तारिक मिलते गएं लेकिन ऐसा उस समय सिजको को लग रहा था कि जित हमारे सामने है कि उनकी जो भी वकीलों के बिस डिसकर से चल रहे थे उनस तमाम चीजों से ऐसा लग रहा था नियाधीस के रुख को देकर ऐसा लग रह जित तो सिचको कहीं होगा लेकिन जब डिसीजान आता है तो बिलकुल साफ हो जाता है कि नियोजी सिचको को समान बेतनमान बिहार सरकार चाहे तो अपने फंड को देखकर दे सकती है इस पर कोई हस्यप नहीं है निरासा लगी अब देखिए कि फिर से बिहार विदान सबा च जुकी सरकार भी सकते में आ गई थी लेकिन कुरोना काल की बली चक गया सिचको का अंदोलन और सरकार को भी एक नई राह मिल गई और सिचको को मानवता के नाम पर अपने अंदोलन को समात करना पड़ा लेकिन विधान सबा चुनाओं से पहले कुछ रकम बढ़ाई गई ब करने के बात्यदों को जोड़ी गई तबादला की मांग के दोबारा था जिसमें भी बात में भी सैक भुछ तो माना गया कुछ फिर अटका करभटकाने का काम किया गया यानि महिला सिचको और दिव्यांग सिचको के ही मात्रतवादला की बात की गई अभी तक परमोशन अस्ताना अंतरन तमाम चीजे अटके और भटकी नजर आ रही है तो एक बार फिर से नियोजी सिचक संगटन के एक संगटन सिचको में पुराने बेतनमान को लेकर सुग बुगाहाट सुरू हो गई है आंदोलन की गती देने की परकिरिया अब तेज हो रही है अब आज उठ रही है लेकिन अब देखना यह होगा क्यों कब होता है बीच में पंचाय चुनाओ भी है ऐसा माना जा रहा है कि पंचाय चुनाओ के बाद बिहार के नियोजी सिचको के द्वारा एक बार फिर से सरकार के खिलाब सिच्चा विभा के खि आपके लिए अगर सुचना मिलती है अपडेट आता है तो आपके बीच हम लेकर आने का काम करेंगे फिलान इजाज़ती दिये धन्यवाद जय हिंद जय बारत बंदे मातरम